हेलो एंड welcome guys, स्वागत है आपका shopping lover यूट्यूब चैनल में। यह है मेरी Grand i10. इसमें मैं Denting painting work करवाने के लिए पेनकर ऑटो लिंक में लेके आया हूँ। तो मेरे गाड़ी पे स्क्रैचेस है बहुत सारे और फ्रंट का बम्पर भी चेंज करवाना है। फ्रंट के बम्पर में प्रॉब्लम है, ये देखिए स्क्रू से फिट किया हुआ है और उस साइड का तो क्लिप ही पूरा टूट गया है, तो इसे मैं चेंज करवाने वाला हूँ। और मेरा रनिंग बोर्ड भी डैमेज है, तो उसे वो डेंट पुलर से ठीक करने वाले हैं। तो ये देखिए, मैं तीसरे दिन यहाँ आया हूँ तो उन लोगों ने डेंट निकाला हुआ है। थोड़ा रस्टिंग की वजह से पैच वर्क करवाना पड़ा, तो लगभग सही हो गया है। अभी पेंटर जी ड्राई सैंडिंग करने वाले हैं। ड्राई सैंडिंग में डीप स्क्रैचेस या फिर पहले कभी ज़्यादा पुट्टी भरा गया है उसको वो लोग निकालते हैं और सरफेस को स्मूथ किया जाता है। पेंटर जी ऑर्बिटल सैंडर का इस्तेमाल करते हैं। 600 नंबर के पेपर से अभी वो घिसाई कर रहे हैं। ये देखिए, मेरा फ्रंट वाला जो फेंडर है उसमें भी बहुत बड़ा स्क्रैच है और राइट साइड के दोनों डोर पे भी बहुत स्क्रैचेस है, इसलिए मैं राइट साइड पूरा पेंट करने वाला हूँ। घिसाई होने के बाद पुट्टी वर्क होगा। पुट्टी प्रिपरेशन के बारे में पेंटर जी हमें बता रहे हैं।
पहले पुट्टी कैसा है, वो दवा खोलने के बाद इसको मिक्स करने का पूरा।
हाँ।
वो जो हार्डनर है वो पूरा मिक्स होना चाहिए, नहीं तो वो पुट्टी सूखेगा नहीं।
हाँ, बराबर। आपका नाम क्या है?
मेरा नाम रंजन दास है, मैं उड़ीसा का हूँ। अभी ऐसा पुट्टी लेना का, ऐसा ही लेने का, ये हार्डनर को मिक्स करने का थोड़ा सा ऐसा ही, जितना पुट्टी लेने का भरने के लिए उतना ही भरने का। इसको पहले मिक्स करने का ऐसा।
अच्छी तरीके से पुट्टी में हार्डनर मिक्स करने के बाद पेंटर जी ने पुट्टी वर्क चालू किया है। पेंटर जी ने बताया कि जितना पुट्टी कम लगाया जाए उतना ही अच्छा रहता है, क्योंकि अगर ज़्यादा पुट्टी रहेगा तो बाद में क्रैक होने का खतरा ज़्यादा रहता है। अच्छे तरीके से पुट्टी लगाने के बाद कल पेंटर जी सैंडिंग का प्रोसेस चालू करेंगे। नेक्स्ट डे में अभी सैंडिंग कर रहे हैं पेंटर जी। तो ये देखिए, सैंडिंग होने के बाद उसके ऊपर प्राइमर लगाया जाता है। मेरा पुराना बम्पर ख़राब होने की वजह से मैंने नया बम्पर लाया है। जब फर्स्ट टाइम पेंट किया जाता है तब प्लास्टिक प्राइमर मारा जाता है। ये प्लास्टिक प्राइमर है। प्लास्टिक प्राइमर के बाद ही मेन प्राइमर मारा जाता है। इसको टू के प्राइमर बोलते हैं। प्राइमर की सूखने के बाद उसके ऊपर घिसाई की जाती है, तो उससे छोटे मोटे जो स्क्रैचेस छूट गए हैं वो देखे जाते हैं। उसके बाद में चेक पुट्टी लगाया जाता है और चेक पुट्टी लगाने के बाद वेट सैंडिंग किया जाता है। वेट सैंडिंग में अपना जो सरफेस रहता है वो पूरी तरीके से स्मूथ हो जाता है और जो कोई भी इम्प्योरिटीज़ वगैरह बैठी हो वो निकल जाती है। वेट सैंडिंग होने के बाद थोड़ी देर पैनल को सूखने दिया जाता है और painting का प्रोसेस चालू किया जाता है। अभी देखिए पेंटर जी पेंट कर रहे हैं।
Painting की इस प्रोसेस में पेंटर जी तीन से चार बार बेस पेंट को स्प्रे करते हैं। बेस पेंट में चमक नहीं रहती है। जब हम लोग क्लियर कोट मारते हैं तब जाके चमक निखर के आती है और जो हमारा पुराना वाला कलर है और नया वाला कलर बिल्कुल मैच हो रहा है। मतलब कोई बोल ही नहीं सकता कि पुराना वाले कलर और इसमें क्या डिफरेंस है। तो ये देखिए, उसके बाद में हमारा जो बम्पर हमने मारा था टू के प्राइमर, उसको भी कलर किया जा रहा है। बम्पर में कलर होने के बाद सब फिटिंग किया जाएगा और उसके बाद में पॉलिशिंग और रबिंग का काम होगा, तो उसे मैं स्किप कर रहा हूँ। अभी ये देखिए गाड़ी का फाइनल शॉट्स। तो आ, मैंने दोनों साइड के फेंडर और राइट साइड के दो दरवाजे और फ्रंट का बम्पर और रेयर का बम्पर ये पेंट करवाया है। पेंट का क्वालिटी इतना अच्छा है कि पुराने कलर में और इस कलर में कोई पता ही नहीं चलता है। तो पूरी तरीके से कलर वगैरह मैच हुआ है और इनके काम का क्वालिटी भी अच्छा है। साइड मोल्डिंग और बम्पर के जो ब्लैक पार्ट्स होते हैं उनको मैंने मैट ब्लैक कलर में कलर करवाया है, तो उससे वो और निखर के आ रहे हैं। तो ओवरऑल गाड़ी में कोई बता नहीं सकता कि नया वाला कलर कौन सा है और पुराना वाला कौन सा है। ये है इनका शॉप। तो इधर सब ब्रांडेड कलर यूज़ किए जाते हैं, आप देख सकते हैं। मैं आपको कलर का ब्रांड भी दिखाऊंगा। ये है सामने पीपीजी का कलर, पीपीजी एशियन पेंट का ब्रांड है। तो ओवरऑल जो कलर वगैरह यूज़ किए जाते हैं वो अच्छे हैं और मेरे गाड़ी में भी पीपीजी का ही इन लोगों ने इस्तेमाल किया है। और ये देखिए, ये है उनका वर्कशॉप का व्यू। यहाँ हर तरह की गाड़ी का Denting painting तक से लेके सर्विसिंग का सब वर्क किया जाता है। अगर आप भी यहाँ विज़िट करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में मैं इनका गूगल लोकेशन लिंक दे रहा हूँ। Thank you for watching this video. Bye.